नमस्कार, मैं doctor Prajita Upadhyay, social work department, Uttarakhand Open University आपका स्वागत करती हूँ। और आज हम बात करेंगे principle of social case work की। और आपको जैसा कि स्लाइड में दिख रहा होगा, social case work, social case work किसे कहते हैं इसको हम पहले समझेंगे। तो social case work से पहले हमको केस किसे कहते हैं इसे समझना पड़ेगा, ठीक है। तो केस मतलब जब एक पर्सन किसी प्रॉब्लम से क्या होता है, कनेक्ट हो जाता है, एसोसिएट हो जाता है, तो उसको हम केस के रूप में समझते हैं। जैसे जब तक आप हॉस्पिटल में जाते हो तो आप अपने नाम से नहीं पहचाने जाते हो, या आप, आप किसी मतलब कोई थाना कचहरी ऐसे किसी इंसिडेंट में फंस जाते हो तो वहाँ पे भी आपके नाम से कोई पहचानता नहीं है। कहीं ना कहीं फाइल नंबर, केस नंबर आपको इससे क्या किया जाता है, पहचाना जाता है। तो ये जो होता है फाइल नंबर, केस नंबर, तो इसका मतलब कि आप एक प्रॉब्लम से कनेक्ट हो चुके हो, इसलिए आपके नाम के साथ क्या हो गया कि एक अलग आपकी पहचान बन गई। यहाँ पे हम 7 प्रिंसिपल्स के बारे में बात करेंगे। सबसे पहला प्रिंसिपल है प्रिंसिपल ऑफ इंडिविजुअलाइजेशन, और सेकंड सात प्रिंसिपल है, सातों प्रिंसिपल पे हम बारी बारी बात करेंगे। सेकंड प्रिंसिपल है principle of purposeful expression of feeling. तीसरा है principle of control emotional involvement. Next है प्रिंसिपल ऑफ एक्सेप्टेंस। नेक्स्ट है principle of non judgmental attitude, and छठवां है आपका principle of client self determination, and last is principle of confidentiality. हम सबसे पहले पहले वाले प्रिंसिपल पे बात करेंगे, जो कि आपको परिभाषा में बताना भी चाह रही थी। अब उस पर हम डिस्कशन करते हैं कि पर्सन वर्सेस केस। हम एक पर्सन की जब बात करते हैं तो एक लेमन की बात हो रही है कि इस पर्सन में महिला, पुरुष, वृद्ध कोई भी हो सकता है, है ना। लेकिन जब हम केस के रिगार्डिंग हम बात करते हैं तो वो पर्सन कहीं ना कहीं किसी प्रॉब्लम से कनेक्ट हो गया है, एसोसिएट हो चुका है, तो उस पर्सन को वो पर्सन चेंज हो जा रहा है एज ए केस, और इसी केस को हम क्या कहते हैं, क्लाइंट कहते हैं, ठीक है। तो जो सेवार्थी, जिसको हिंदी में बोलते हैं सेवार्थी, सेवार्थी जो कि किसी प्रॉब्लम में करने फंसा हुआ है और वो अपने प्रॉब्लम से बाहर निकलने में स्वयं सक्षम अपने आप को नहीं महसूस कर पा रहा है, इसलिए वो समाज कार्यकर्ता के पास क्या आता है, सहायता के लिए आता है, मार्गदर्शन के लिए आता है। तो यहाँ पे एक चीज़, एक इंडिविजुअलाइजेशन जो आपको दिख रहा है शब्द, इसको आप समझिए कि इससे क्या कहते हैं, मतलब एक व्यतिकरण है ना। एक व्यक्ति अपने आप में क्या होता है ना, जैसे डिग्निटी एंड वर्थ, मतलब अपने आप में वो यूनिक है, महत्वपूर्ण है, ठीक, चाहे वो बच्चा हो, क्योंकि आप किसी छोटे बच्चे को भी अगर आप बहुत बुरी तरह से डांट दें तो अगली बार आप कितना भी आप उसको कन्विंस करना चाहे वो आपसे कन्विंस नहीं होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं उसके आंतरिक मन पे चोट लग गई, ठीक।
जब इंडिविजुअलाइजेशन की बात कर रहे हैं तो आप समझिए कि एक व्यक्ति को जब आप व्यक्तिगत रूप से क्या करते हो, सपोज उसको व्यक्तिगत रूप से टारगेट किया जा रहा है, है ना, निगेटिवली। जैसे मानो कि एक एग्जांपल से समझते हैं, जैसे स्कूल में 40 बच्चे हैं, किसी एक बच्चे को वो सारे बच्चे क्या किए, बहुत हुटिंग करने लगे। अगर उसने आ, कोई ऐसा ड्रेस पहन रखा है कपड़े के रिगार्डिंग या हेयर स्टाइल कुछ ऐसा अलग टाइप का हो गया तो हुटिंग करने लगे। तो वो एक बच्चे पे क्या होता है, उसकी पर्सनालिटी पर असर आता है, या तो फिर वो एंटी सोशल बिहेवियर करने लगेगा, ठीक, या तो फिर वो अकेला बच्चा आ, मतलब बहुत होपलेस हो जाएगा, है ना, आ, कहीं ना कहीं आइसोलेटेड हो जाएगा, है ना, ग्रुप से। तो कहीं ना कहीं इंडिविजुअलाइजेशन मतलब कि उसके व्यक्तित्व पे जो प्रभाव पड़ता है, है ना, और वो प्रभाव जो पड़ता है उसके व्यक्तित्व पे, उस प्रभाव से आंतरिक वातावरण मतलब उस व्यक्ति का जो जो बच्चा है, जब जो व्यक्ति है, जो क्लाइंट है, उसके अंतर्मन में जो दुविधाएँ चल रही हैं वो, और प्लस उन दुविधाओं की वजह से उसका जो सोशल इन्वायरमेंट है वो वो कितने बैडली इफेक्ट उसको कर रहा है, ये कहीं ना कहीं अब क्या वो पर्सन केस के अंतर्गत क्या वो चेंज हो गया, है ना, तो कहीं ना कहीं वो विक्टिम की तरह हो गया, पीड़ित के रूप में हो गया, ठीक, क्योंकि अब उस, उसका एक मोरल डाउन हो जाता है, कहीं ना कहीं उसके सेल्फ कॉन्फिडेंस क्या होता है वो डाउन हो जाता है, ठीक। अगर 40 बच्चे, मैंने जैसे पहले कहा एग्जांपल में कि 40 बच्चे अगर एक बच्चे को हुटिंग कर रहे हैं, बहुत नीचा दिखा रहे हैं, या आप किसी भी सोशल गैदरिंग के हिसाब से सोचिए कि किसी एक व्यक्ति को निगेटिवली टारगेट किया जा रहा है, तो उसके साइकोलॉजिकल ऑब्वियसली बात इफेक्ट पड़ेगा, और जब साइकोलॉजिकली इफेक्ट पड़ेगा बुरी तरह से, तो उसका जो मानसिक जो वो है शांति, वो भंग होगा, मतलब मेंटली वो डिस्टर्ब थोड़ा होगा ही, प्लस उसके इस मानसिक रूप से अवसाद की स्थिति का प्रक्षेपण, है ना, का उसका मानसिक रूप से जो वो व्यथित होगा उसका प्रभाव सोशल इन्वायरमेंट पर पड़ेगा। जैसे कि अब वो घर पे गया तो अपने पेरेंट्स अच्छे से बात नहीं करेगा, पीयर ग्रुप में कनेक्ट नहीं होना चाहेगा, है ना। तो देखिए कि एक छोटे से घटना से उस व्यक्तित्व पर कितना असर पड़ रहा है, और उस व्यक्तित्व का जो संज्ञानात्मक कॉग्निटिव डेवलपमेंट है वो बाधित हो जाएगा, बिहेवियरल जो डेवलपमेंट है वो बाधित हो जाएगा। तो ये कहीं ना कहीं एक इंटीग्रेटेड फॉर्म में देखा जाए, है ना, तो वो हर तरह से क्या हो गया कि एक निगेटिव शेड में जा रहा है, ठीक। तो यहाँ पे सोशल वर्कर का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है कि उसको निगेटिव शेड से कैसे हम क्या करें, बाहर निकालें, ठीक। तो ये प्रिंसिपल ऑफ इंडिविजुअलाइजेशन है। I hope कि आपको समझ में आया होगा, है ना, कि what is the difference between person and case and individualization क्या होती है, ये आपको समझ में आया होगा। क्योंकि यहाँ पे कहीं ना कहीं एडजस्टमेंट की जो चीज़ें होती है वो बाधित हो जाती हैं, क्योंकि एक टॉर्चर वाला स्थिति हो, ट्रॉमा वाला स्थिति हो, अब वहाँ पे एडजस्टमेंट आप नहीं कर सकते हैं या कोई भी नहीं कर सकता है। तो उस स्थिति में कैसे, मतलब कि हार्ड सिचुएशन से कैसे टैकल करना है, कैसे बाहर निकलना है, और जब उस चीज़ को वो क्लाइंट क्या करता है, आ, सक्षम नहीं अपने आप को पाता है, तो वो कहीं ना कहीं social worker की यहाँ पे क्या होती है, रोल और इम्पोर्टेंट रोल प्ले करने की आवश्यकता पड़ जाती है। नेक्स्ट आपका है principle of purposeful expression of feelings. यहाँ पे एक चीज़ समझिएगा, जो क्लाइंट होता है वो ऑब्वियसली मैंने थोड़ी देर पहले कहा कि वो प्रॉब्लम से कनेक्टेड है, ठीक। तो जिस तरह का भी प्रॉब्लम है, चाहे वो फाइनेंशियली हो, चाहे इमोशनली हो, चाहे वो सोशली हो, है ना, या कल्चरल, मतलब किसी भी तरह के प्रॉब्लम के साथ वो कनेक्ट है, तो वहाँ पर जैसी बात है कि उसकी फीलिंग्स जो है ना वो बाहर निकलने के लिए, अपने आप को एक्सप्रेस करने के लिए आ, वो रहेगा, व्याकुल रहेगा कि हम अपने आप को बताएँ कि हम क्या सोच रहे हैं। जब वहाँ पे क्लाइंट अपनी बातों को बताता है, हम्म, तो जाहिर सी बात है कि वो बहुत सारे निगेटिव थॉट्स जो प्रोसेस उसके दिमाग में चल रहा है वो उस पर ज़्यादा क्या करता है, ध्यान आकृष्ट कराता है कि ये ये चीज़ ऐसे हो रहा है। कभी कभी anti social talk, anti social behaviour के द्वारा भी अपनी बातों को क्या करता है, बताना चाहता है। तो यहाँ पे as a social worker, social worker का जो कैरेक्टरिस्टिक भी है, गुण भी है कि अ गुड लिसनर, ठीक, एक अच्छे श्रोता के रूप में उसको सुनना है। कभी कभी क्या होता है कि जब हम साक्षात्कार का जो सेशन करते हैं, इंटरव्यू का जो जितना भी सेशन हम करते हैं काउंसलिंग का, तो उस काउंसलिंग के सेशन में मोस्ट इंपॉर्टेंट ये होता है कि आप कितना ज़्यादा उसको सुन सकें, क्योंकि जितना आप सुनेंगे उसकी फीलिंग क्या हुई, बाहर आ गई, और वो कहीं ना कहीं उससे क्या होता है, रिलीज होता है, उस प्रॉब्लम से कहीं ना कहीं उसको एक रिलैक्स होता है कि हाँ मेरी प्रॉब्लम कोई सुना, हमको कोई समझा, ठीक। तो यहाँ पे फीलिंग एक्सप्रेशन का मतलब कि अगर सपोज वो कोई मर्डर करके आया है, सपोज ऐसा कुछ केस है, तो वहाँ पे अगर किसी पर्टिकुलर चीज़ के बारे में बहुत निगेटिव साउंड कर रहा है, निगेटिव आपको पता भी कि शायद वो सही नहीं बोल रहा है, फिर भी आपको पेशेंटली उसको क्या करना होगा, सुनना होगा, है ना। You will have to listen to him patiently. Next है principle of control in emotional involvement. यहाँ पे देखिए, इस चीज़ को समझाने से पहले आपको नीचे दिख रहा होगा स्लाइड में ट्रांसफेरेंस एंड काउंटर ट्रांसफेरेंस, ये यूजीसी नेट में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो अब यहाँ पे कंट्रोल इमोशनल इन्वॉल्वमेंट के अंतर्गत आप यहाँ पे क्या होता है कि ट्रांसफेरेंस, ट्रांसफेरेंस का मतलब होता है कि जब क्लाइंट, है ना, जब क्लाइंट किसी विगत अनुभव से, जो भी उसका पास्ट एक्सपीरियंस रहा हो, उसके द्वारा उसका व्यवहार क्या हो, वर्कर के प्रति प्रेम या घृणा से की भावना से क्या हो, भरा हुआ हो। पहले से ही वो कहीं ना कहीं एक मनोवृत्ति के साथ है, तो वो कहीं ना कहीं पहले से ही वर्कर के प्रति या तो बहुत ज़्यादा प्रेम दिखा रहा है, या तो वर्कर से बहुत ज़्यादा क्या हुआ, डिटैच, या तो बहुत अटैच या तो बहुत डिटैच। तो जब ये क्लाइंट की ओर से होता है तो इसको हम ट्रांसफेरेंस कहते हैं। और काउंटर ट्रांसफेरेंस के अंतर्गत सेम इसका रिवर्स, जब वर्कर अपने विगत अनुभव से क्लाइंट के प्रति बहुत क्या होता है, अटैचमेंट दिखाने लगता है, या तो बहुत डिटैच दिखाने लगता है अपने जो सम, जो भी उसके व्यवहार है, है ना, तो कहीं ना कहीं इस चीज़ से भी हमारा जो प्रोसेस ऑफ ट्रीटमेंट है वो क्या होता है, बाधित होता है। क्योंकि अगर हम पहले से बहुत अटैचमेंट दिखा रहे हैं या पहले से बहुत डी अटैचमेंट दिखा रहे हैं तो हम कहीं ना कहीं आ, उस प्रॉब्लम को उसके रीजन तक नहीं जा पाएंगे, हम डायग्नोस नहीं कर पाएंगे, ठीक। वो व्यक्ति सही, वो क्लाइंट सही है कि गलत है, हम इसको जानना ही नहीं चाहते हैं क्योंकि हमने पहले से ही कहीं ना कहीं उसे अटैचमेंट कर लिया। तो ये जो प्रोसेस फिनोमिना जो होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो जब क्लाइंट की तरफ से वर्कर की ओर पॉजिटिव या निगेटिव रिगार्ड से दिख रहे हैं, है ना, और या तो वर्कर की तरफ से क्लाइंट की ओर से दिख रहा है तो वो काउंटर ट्रांसफरेंस कहलाता है, ठीक। तो ये, ये principle of control emotional environment का मतलब ये भी होता है कि जब क्लाइंट अपने प्रॉब्लम्स को शेयर कर रहा है, फीलिंग्स को रिलीज कर रहा है, तो वहाँ पे वर्कर को अपने इमोशंस को क्या करना है, कंट्रोल करना है, ठीक। अपने वर्क वो ऐसा नहीं कि नहीं ये चीज़ तुम बहुत गलत बोल रहे हो, बीच में इंटरप्ट कर देना, ऐसा नहीं। आपको बहुत ध्यान, आपने वो ध्यान से सुनना है कि वो क्या कहना चाह रहा है, क्योंकि उसकी पूरी बात सुनने पे ही आप मेन रीजन पे पहुंच जाओगे कि what is the main reason behind it. क्योंकि वो व्यक्ति जो अगर व्यथित है, जो क्लाइंट है, तो वो किस चीज़ से ज़्यादा व्यथित है, उसकी माँ की डेथ हो गई इसलिए व्यथित है, कि उसकी जॉब नहीं है, वो बेरोजगार है इसलिए व्यथित है, है ना, या कोई तीसरा ही कारण है जिसकी वजह से वो व्यथित है। तो इसके लिए आपको गुड लिसनर होना पड़ेगा। नेक्स्ट है प्रिंसिपल ऑफ एक्सेप्टेंस। अब यहाँ पे समझिएगा, जैसे एक्सेप्टेंस का मतलब क्या हुआ कि जनरली एक, एक थोड़ा सा अगर रेंज से बाहर हम बताते हैं तो ये समझिए कि एक व्यक्ति किसी नए परिवेश में जब जाता है तो तुरंत उस पर अनेक चीज़ों को थोपना, जैसे कि एग्जांपल लो कि जैसे मानो कोई किसी लड़की की शादी हुई नहीं नहीं और नए परिवेश में गई तो अपने कल्चर को थोपना, ठीक। तो वहाँ पे क्या होता है कि तुरंत वो चेंज नहीं हो पाएगा, वो भी एक व्यक्ति है ना, तो वो तुरंत तो बदल नहीं पाएगी, तो कहीं ना कहीं अब वो कहीं ना कहीं पर्सन से धीरे धीरे केस हो जाएगी, ठीक, बात समझिएगा, है ना। क्योंकि बहुत ज़्यादा लोगों की अपेक्षाओं पे जब खरे ना उतर पाना और बहुत सारी चीज़ें इस तरह की हो जाएंगी, है ना, निगेटिव सेट्स बहुत सामने आने लगेंगे कि, तो कहीं ना कहीं प्रिंसिपल ऑफ एक्सेप्टेंस का मतलब ये होता है कि जो क्लाइंट है, है ना, हम क्लाइंट के सेंस में बता रहे हैं, वो जैसा है हमको वैसे ही क्या करना होगा, एक्सेप्ट करना होगा, ठीक। वो जिस तरह से उसको उसी तरह से हमको एक्सेप्ट करना होगा और धीरे धीरे उसके जो स्ट्रेंथ है उसको बढ़ाना, उसके वीकनेस को कम करना। कहीं ना कहीं हमको जब क्लाइंट मिलता है तो वो अपने स्ट्रेंथ, अपने वीकनेस सब चीज़ के साथ मिलता है, ठीक। तो हमको उस पर्सनालिटी के जो कंस्ट्रक्टिव पार्ट हैं, जो डिस्कस डिस्ट्रक्शन वाले जो थॉट्स हैं, हमको हर एक चीज़ के साथ उसको क्या करना है, अपनाना है। तो ये आपका, क्योंकि हर एक व्यक्ति का क्या होता है, डिग्निटी एंड पर्सनल वर्थ, जब आप उसको पॉजिटिव एंड निगेटिव दोनों स्टेट्स के साथ अपनाते हैं, सुनते हैं, वो जैसा है वैसा ही आप उसको क्या कर, तो फिर पॉसिबल है कि वो ट्रीटमेंट का जो तरीका है वो सही रूप में जाएगा, क्योंकि तब जाके वो अपनी बातों को, फीलिंग को, जैसे एक सिंपल, जैसे थोड़ी देर पहले मैंने आपको एग्जांपल बताया, तो कोई नए परिवेश में व्यक्ति गया और उस पर कल्चरल बहुत ज़्यादा थोपा जाने लगा या अपने घर के माहौल को बहुत ज़्यादा थोपा जाने लगा, तो वो वहाँ पे अब क्या हुआ, एडजस्टमेंट वाली इशू हो गई, ठीक। और वो एडजस्टमेंट वाली इशू की वजह से क्या हुआ, वो पर्सन धीरे धीरे केस में बदलने लगा, ठीक। तो आपको समझ में भी नहीं आएगा कि ये कैसे क्या हो गया, इतना क्यों वियर्ड हो गया, लेकिन रियलिटी ये होती है कि छोटी छोटी चीज़ें ही व्यक्तित्व को क्या करती है, अच्छे या बुरी तरह से प्रभावित करती हैं। नेक्स्ट है principle of non judgmental attitude. जैसे अब नॉन जजमेंटल एटीट्यूड का मतलब ये होता है कि हमको पहले भी पहले ही किसी के विषय में, किसी व्यक्ति के विषय में निगेटिव एटीट्यूड, निगेटिव धारणा नहीं बनानी है। जैसे हम कहें कि अमुक पार्टी के लोग अच्छे नहीं होते हैं, अमुक धर्म के लोग अच्छे नहीं होते हैं, अमुक जाति वर्ग के लोग अच्छे नहीं होते हैं, तो ये जो सेंटेंसेज है ये कहीं ना कहीं पूर्वाग्रह से ग्रसित सेंटेंस है, ठीक। कि हम पहले से ही पूर्वाग्रह हो गए हैं, पूर्वाग्रह पूर्वाग्रह से ग्रसित हैं, तो जब हम जब सोशल वर्कर पूर्व किसी भी प्रकार के पूर्वाग्रह से ग्रसित हो जाएगा तो वो जो ट्रीटमेंट होता है वो उस ट्रीटमेंट को अच्छे से नहीं दे पाएगा, ठीक। क्योंकि उसने तो पहले ही मान रखा ना कि ये व्यक्ति, ये क्लाइंट इस अच्छा है या ये क्लाइंट बहुत ख़राब है। तो जब हम पहले ही रिजल्ट पे चल जाएंगे तो हम ट्रीटमेंट और बाकी किसी प्रोसेस को फॉलो नहीं कर पाएंगे। तो सोशल वर्कर को बहुत अनबायस्ड रूप से क्या करना होता है, काम करना होता है, ठीक। तो यहाँ पर नॉन जजमेंटल एटीट्यूड का मतलब कि क्लाइंट के प्रति पहले से किसी भी तरह की धारणा को लेकर नहीं चलना है। नेक्स्ट है principle of client self determination. जो भी क्लाइंट वर्कर रिलेशनशिप होता है, इसमें जो क्लाइंट अपनी जो भी प्रॉब्लम बताता है, फीलिंग जो भी एक्सप्रेस करता है, तो यहाँ पे वर्कर का एक ही रोल होता है कि वो सारी बातों को ध्यान से सुने, है ना, एक गुड लिसनर की तरह, और सुनने के बाद उसने बस उन उसको एक मार्गदर्शन देना है, गाइडेंस देना है, ना कि डिसीजन देना है। क्योंकि डिसीजन, निर्णय लेने का जो कार्य है वो सिर्फ और सिर्फ किसका होगा, क्लाइंट का होगा। जैसे कि सिंपल से एग्जांपल में समझिए, डॉक्टर के पास रोगी जाता है तो रोगी का पूरा राइट्स होता है कि वो उस डॉक्टर के पास आगे अपना ट्रीटमेंट कंटिन्यू कराएगा कि नहीं कराएगा, है ना। और डॉक्टर इसके लिए उसको बाध्य नहीं कर सकता है कि नहीं आप हम ही से ट्रीटमेंट कराइए, मैं बहुत अच्छा डॉक्टर हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। कहीं ना कहीं तो यहाँ पे कहीं ना कहीं जो क्लाइंट है, क्लाइंट इस बात के लिए पूरा पूरी तरह से स्वतंत्र है कि वो आपसे सेवा ले या ना ले, ठीक है। तो उसके लिए आप बाध्य नहीं कर सकते और क्लाइंट को आप सिर्फ गाइडेंस दे सकते हो एज ए सोशल वर्कर, आप उसको डिसीजन नहीं सुना सकते हो। डिसीजन लेने का अधिकार हमेशा और हमेशा क्लाइंट का होता है, ठीक। नेक्स्ट लास्ट है प्रिंसिपल ऑफ कॉन्फिडेंशियलिटी, गोपनीयता का सिद्धांत। चूँकि जो क्लाइंट वर्कर रिलेशनशिप होता है ये पूरा का पूरा प्रोफेशनल एक <clears throat> canvas के अंतर्गत होता है, ठीक है, प्रोफेशनल रिलेशनशिप है, जिसमें कि अगर क्लाइंट वर्कर रिलेशनशिप पढ़ोगे तो उसमें आगे दो टाइप के होते हैं, एक होता है कि विषयात्मक, एक होता है आत्मचेतनात्मक, ठीक। तो ये विषय मतलब हम किसी न किसी विषय के रिगार्डिंग हम उससे क्या हुआ कनेक्ट हो रहे हैं, बात कर रहे हैं। और यहाँ पर जो social work का जो मतलब जो ट्रीटमेंट, social work का जो ट्रीटमेंट करता है, है ना, जो भी उसकी बातों को सुनता है, जो भी आ, उसको मार्गदर्शन करता है, वो सोशल, उसका बेस क्या होता है, उसका बेस होता है social work की फिलोसफी, social work के वैल्यूज, social work के टूल्स, social work के टेक्निक्स, social work के मेथड्स, ठीक है, तो प्रिंसिपल्स, ये सारे उसके क्या है, बेस है। इसी बेस पे ही वो क्या करता है, काम करता है। तभी उस सोशल वर्कर को हम क्या कहते हैं कि ये स्किल्ड है। स्किल्ड क्यों है, विशेषज्ञ क्यों है, निपुण है, मतलब ये इन सारे चीज़ों को क्या कर रखा है उसने, पढ़ रखा है, समझ रखा है, और वो इसी इसी के दायरे में ही क्या करेगा, क्लाइंट को सुनेगा, क्लाइंट को समझेगा और उसको मार्गदर्शन देगा। तो कॉन्फिडेंशियलिटी के अंतर्गत क्या होता है कि गोपनीयता के अंतर्गत चूँकि प्रोफेशनल रिलेशनशिप है तो क्लाइंट की किसी भी जो प्रॉब्लम्स हैं, जो भी क्लाइंट ने अपनी फीलिंग एक्सप्रेस जो भी किया है, उसको वो क्या करेगा, गोपनीय रखेगा, ठीक। जैसे एक ऐसे भी समझिए, अगर कोई मतलब एच आई वी एड्स का पेशेंट है तो उस उसकी जहाँ ट्रीटमेंट हो रही है तो ऐसा थोड़ा ना कि आप चल जाएंगे तो आपको उसको डिटेल दिखा दी जाएगी, है ना। या थाना कचहरी में किसी की फाइल है तो ये थोड़ा ना कि कोई भी लेमैन पर्सन गया और उस, पूरे फाइल देख लेगा, क्योंकि गोपनीयता का सिद्धांत फॉलो करना होता है। जैसे सोशल वर्कर के अकॉर्डिंगली क्या है कि सोशल वर्क के कोड ऑफ एथिक्स में भी है ये सारी चीज़ें, ठीक, कि हमको प्रोफेशनली क्लाइंट को डील करना है। तो गोपनीयता के सिद्धांत के अंतर्गत आपको समझ में आया होगा कि जो भी उसने अपनी बातें बताई हैं, ठीक है, आप उसको क्या करेंगे, रिवील नहीं करेंगे। दो केस में होता है, अगर मानो पुलिसिया से कुछ केस है, ऐसा कुछ है तो अलग बात है, है ना, वो एक चैनल के थ्रू हुआ, या अगर संदर्भ उस केस को हम संदर्भ कर संदर्भित कर रहे हैं, कहीं रेफर रेफरल होता है, है ना, संदर्भ कर रहे हैं, कहीं दूसरी जगह कर रहे हैं, तो उसी फाइल हम एज इट इज भेज देते हैं, ठीक। लेकिन ऐसे गोपनीयता के सिद्धांत को क्या करना होता है, सोशल वर्कर को फॉलो करना होता है। तो इस तरह से हमने आज जाना कि social case work के सात प्रिंसिपल जो कि बिस्टेक ने दिए थे, तो इसके विषय में आज हम जाने। Thank you.